घर पर कैसे बनाते हैं प्रोटीन तो आपको प्रोटीन बनाने के लिए काजू, चना, बादाम, सोयावीन, मुमफली तो सबसे पहले आपको ये समान लेना है पूरा और तबे पर या आपके हर तबा है तो तबा ने तो कोई कड़ाई है तो एक दो दो तिन दिन में बून लेना इसको, थोड़ा सेख लेना और उसके बाद नए सिश्टेप पर मिलते हैं मुझे जादा बनाना है इसलिए मैंने पूरा समाण जादा जादा लिया है अगर आप घर पर ट्राइ करना चाहरे हैं तो पहले 100야 ग्राम लेना सब चीज और जब बना लेना क्यूंकि मुझे जादा चाहिए इसलिए मैंने जादा बनाया है और चलो चलते हैं इसका पोडर बनाते हैं प्रोटीन आपको न थोड़े काजू थोड़े सोयाभी थोड़े चने थोड़े मुमफली थोड़े बादाउ जब थोड़े थोड़े लेंगे ने तो मिक्स करने में लास्ट में असानी होएगी और चलो तो आभी थोड़ा मोटा है और एक बार करेंग ने भी इसको पोर्डर बन के हो गया हमारा तयार अगर यह थोड़ा ठीक है यानि मोटा है तो इसको एक बार और ट्राइ करेंगे यह देखिए हमारा पॉर्डर बन के हो गया तयार और अभी यह बाकी है मिक्स करेंगे पूरा और घर पर ऐसा बनाती प्रोटीन मुझा लगता इसका यह नीचे से निकल गया यह नीचे से निकल गया तो अब ट्राइ करेंगे इसके अंदर क्यूंकि यार इसका वह टूट गया चलो अब तो छोटा वाला जग तोड़ चुका है तो अभी मैं बड़े वाले में ट्राइब करूंगा एक बार तो सब्सक्राइल मुम फली चना सोया बीन अपना काजू फेवरिट बादाम चलो ट्राइब करेंगे अब्सक्राइब करेंगे कि थोड़ी मैंनब तो है क्योंकि मैंने भूना है पूरा और अब इस दोड़ा मोटा है तो पूरा हो गया पोडर हमारा मगर है अभी थोड़ा थोड़ा जिसको मैं एक बार और डालूंगा भी तो अभी पोडर हो चुका है बिल्कुल बनके तयार यह देखिए बिल्कुल तयार हो गया अब मुझे इसका क्या करना है w हॉलिक्स और ये मुझ thereby mix करना है अच्छे से हैं तो मैंना भी एक हॉलिक करना है अच्छे निया अब इसके अनदर है पूरा diabře करना है अच्छे से यह मेरे ट्टल 600-700 रुपेम प्रोल टेन बनके तैयार अज देंसी MA यह पंडरह विद्म की लग़े डिन प्रोल बन गए मेरी अभी यह जिम के बाद मॉनिंग यह प्यूंगँ और जिम के बाद में इवनिंग जिम जाता हूं जिम के बाद दो चम्मच और दो चम्मच दूद में सुबा में और दो चम्मच दूद में शाम में मिक्स करके और अच्छे से पियो देजी प्रोटीन है और फिर रिजल्ट रिजस्ट आठ दिन में देख लिए क्या हो जागा और मिलते हैं नेस्ट वीडियो में फॉलो जरूर कर देना सस्क्राइब माई यूटुब चैनल